आज है 7 जनवरी और हम लोग आज डिस्कस करेंगे 7 जनवरी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स। स्वागत है आपका Exam Manthan में। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मिलते हैं डेली Current Affairs MCQ, साथ ही मिसलेनियस टॉपिक्स का डिस्कशन, जैसे हमारा फार्म बिल्स हो गया, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो गया। तो चलिए शुरू करते हैं आज का डेली MCQ मंथन। दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, Renaissance Dam is located across which of the following river. Renaissance बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? Yarlung Zangbo, Mekong river, Xingu river या फिर ब्लू नाइल। तो सही आंसर है इसका डी, ब्लू नाइल, इथोपिया। ये जो क्वेश्चन है फ्रेम किया गया है अभी, क्योंकि ये काफी न्यूज में बना हुआ है। अभी हुआ क्या है कि ग्रेट Renaissance Dam को लेकर के अभी एक एग्रीमेंट हुआ है इथोपिया, सूडान और इजिप्ट के, इजिप्ट के कंट्रीज के बीच में, इसलिए ये न्यूज में था। ये हमारा जो डैम है ये बनाया जा रहा है इथोपिया में। ये इथोपिया ये डैम बनाना बना रहा है ताकि वो जो एनर्जी जनरेट हो जाएगी, जो भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी, उससे काफी उसको बेच करके अपने पैसे कमा सके। तो ये हमारा डैम बनाया जा रहा है इथोपिया के अंदर, जैसा कि आप लोग मैप पे देख सकते हैं, ये हमारा ब्लू नाइल के ऊपर बनाया जा रहा है। दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता है, इथोपिया जो है एक हमारा हॉर्न अफ्रीकन कंट्रीज है। हॉर्न अफ्रीकन कंट्रीज जो हमेशा से एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें चार कंट्रीज आती हैं, इरिट्रिया, जिबूती, इथोपिया, सोमालिया। इनके जो है कैपिटल आपको बिल्कुल दिमाग में रखना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में कई बार पूछे जाते हैं। जैसे हमारे इरिट्रिया का कैपिटल हो गया अस्मारा, जिबूती का हो गया जिबूती सिटी, इथोपिया का हो गया आडिस अबाबा और हमारा सोमालिया का हो गया मोगाडिशु। ये चारों कंट्रीज के कैपिटल आप बिल्कुल आप एग्जाम में के लिए बिल्कुल दिमाग में रखिएगा। और जहां तक रही बात रिवर नाइल की, रिवर नाइल जो हमारा ओरिजिनेट करता है बुरुंडी में, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे लोकेटेड है। तो ये कुछ कुछ छोटे छोटे फैक्ट्स हैं, ये आपको बिल्कुल दिमाग में रखना है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Centre for Seismology, the nodal agency for monitoring earthquake activity in India, works under Ministry of Home Affairs, Ministry of Earth Sciences, Ministry of Science and Technology, Ministry of Earth Environment, Forest and Climate Change. तो सही आंसर है इसका बी। ये हमारा जो है सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी आता, आ, आता है Ministry of Earth Sciences के अंदर। ये जो क्वेश्चन बनाया गया है क्योंकि अभी आज ही के दिन जो है हमारा अर्थक्वेक हिट किया है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, अर्थक्वेक आए दिन हमारे इंडिया में कहीं ना कहीं हिट करते रहते हैं। तो जैसा इंडिया में जो है 5 जोन में अर्थक्वेक, अर्थक्वेक इंटेंसिटी के हिसाब से डिवाइड किया गया है। हमारा जोन 5 में आता है high risk zone, very high risk zone, zone 4 में आता है हाई रिस्क जोन, जोन 3 में आता है मॉडरेट रिस्क जोन। ये जो हमारी एजेंसी है इसके जो है करीब 115 स्टेशन पूरे इंडिया में मौजूद हैं, जिसके कारण से वो अर्थक्वेक्स को मेजर कर सकती है कि वो कितनी इंटेंसिटी से हिट किया है। जहां तक रही बात इस एजेंसी की, ये हमारी आती है Ministry of Earth Sciences के अंदर। दोस्तों Ministry of Earth Sciences भी अभी हाल ही में न्यूज में भी बना हुआ था, क्योंकि अभी इसी एजेंसी की, हमारे इसी के मिनिस्टर है, मिनिस्ट्री का नाम है डॉक्टर हर्षवर्धन। हर्षवर्धन जो हमारे साथ में हमारे हेल्थ मिनिस्टर भी हैं, उन्होंने अभी इनॉग्रेट किया था इंडिया का हाईएस्ट मेट्रोलॉजिकल सेंटर, जो हमारा कहाँ पे इनॉग्रेट किया था वो किया था लेह में। और दूसरा उन्होंने क्या किया था, डिजिटल ओशन मैनेजमेंट के लिए पोर्टल लॉन्च किया था। ये दोनों भी पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, आप बिल्कुल इनको दिमाग में रखिएगा क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, the Western Dedicated Freight Corridor does not pass through which state.
हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश। तो सही आंसर है इसका, ये हमारा मध्य प्रदेश से नहीं गुजरता है। अभी आज ही के दिन हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस, इसी कॉरिडोर पे एक सेक्शन को इनॉग्रेट किया है। वो हमारा जो था न्यू रेवाड़ी से लेकर के मदर सेक्शन के बीच में हमारा इनको इनॉग्रेट किया है। और इसमें एक और खास बात है कि अभी हाल ही में जो वर्ल्ड का first electrified double stack long haul जो सेक्शन है उसको भी इनॉग्रेट किया गया। ये हमारा कहां से कहां पड़ेगा, न्यू अटेली से लेकर न्यू, न्यू किशनगढ़ तक ये हमारा पड़ेगा। तो ये हमारा बिल्कुल दिमाग में रखिए क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम के लिए। ये हमारा पड़ता है न्यू अटेली से लेकर न्यू किशनगढ़ तक। ये हमारा वर्ल्ड का first electrified double deck stack है। ये जो हमारा आप जैसे फ्राइट कॉरिडोर के बारे में देख रहे हैं, अभी हाल ही में जो ईस्टर्न कॉरिडोर में भी यूपी के अंदर एक क्रॉस सेक्शन को भी इनॉग्रेट किया गया था हमारे पीएम के द्वारा। ये दोनों जो कॉरिडोर है हमारे इंडियन इकोनॉमी के लिए काफी गेम चेंजर होंगे, क्योंकि, क्योंकि हमारा जो इससे इकोनॉमी को काफी बूस्ट अप मिलेगा। जहां तक रही बात हमारी Western Dedicated Freight Corridor की, ये हमारा दादरी उत्तर प्रदेश से लेकर के जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट तक चलेगा मुंबई में। तो ये हमारा जो क्रॉस करेगा, जैसा कि आप लोग मैप पे देख सकते हैं, महाराष्ट्र से लेकर के हमारा ये निकलेगा और ये जाएगा गुजरात होते हुए, राजस्थान होते हुए हमारा निकल करके उत्तर प्रदेश में ये पहुंचेगा। तो इसलिए ये हमारा मध्य प्रदेश को क्रॉस नहीं कर रहा है, तो इसलिए ये हमारा मध्य प्रदेश इसमें गलत ऑप्शन था। ये हमारा पार्शली फंडेड होगा जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी के द्वारा। ये वही एजेंसी है जो हमारी डीएमआरसी को भी फंड करती है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Nendran bananas is from which state? तो कर्नाटका, तमिलनाडु, केरला, Maharashtra. तो सही आंसर है ये हमारा मौजूद है केरला में। अभी ये न्यूज में क्यों था? न्यूज में अभी इसलिए था क्योंकि अभी हाल ही में बनाना ग्रिड बनाया गया है इसी को लेकर के, इसी बनाना, बनाना, बनाना का इस्तेमाल करके ये हमारा बनाया गया है सीएसआईआर और साथ में national institute for interdisciplinary science के द्वारा। इस बनाना ग्रिड की खास बात यह है कि हमारे जो पेट पे जो गट होते हैं उनको आराम से इसमें खाना पचाने में मदद करता है। इसका कई सारे अलग अलग इस्तेमाल होता है, जैसे कि ये बिल्कुल रा, रावा के जैसा लगता है और खाने में काफी स्वादिष्ट होता है। तो इसलिए आपको बिल्कुल दिमाग में रखना, ये हमारा बनाना ग्रिड बनाया गया था, ये हमारा बनाने के द्वारा। ये जो हमारा बनाना है ये हमारा मिलता है केरला के अंदर। इसी जीआई टैग ऑलरेडी मिल चुका है 2014 के अंदर। इसका नाम है Nendran बनाना। तो next question is, Vienna Accord of 2015 refers to which of the following? Convention on Road Traffic, Convention of Consular Relation, Convention for the Reproduction of the Ozone Layer, Joint Comprehensive Plan for uh, Plan of Action on the Nuclear Program of Iran. तो सही आंसर है ये हमारा है आंसर ऑप्शन है डी। ये हमारा Iran के साथ जो एग्रीमेंट हुआ था P five plus one countries का, ये उसी को लेकर Vienna Accord बोला जाता है। Vienna Accord हमारा साइन किया गया था 2015 में, क्योंकि कई सारे सैंक्शन लगाए गए थे Iran के ऊपर न्यूक्लियर एनरिचमेंट के को लेकर के। तो उसी को रो, उसी को रोकने के लिए, ताकि इकोनॉमी को ईज करने के लिए ये सैंक्शन, ये हमारा अकॉर्ड साइन किया गया था 2016 में, ये एनफोर्स हो गया था। तो ये इसी को लेकर के अभी न्यूज में किस लिए है, क्योंकि अभी हमारा जो Iran ने बोला है कि वो दोबारा से एनरिचमेंट करने वाला है अब यूरेनियम का, और वो भी स्टार्ट कर दिया है। इसी को लेकर के उसने IAEA को इन्फॉर्म किया है, तो अभी इसलिए न्यूज में बना हुआ है। तो आपको बिल्कुल दिमाग में रखना है कि Vienna Accord किस चीज से रिलेटेड है, तो हमारा Iran सैंक्शन से रिलेटेड है। और इसमें आपको दो चीज और दिमाग में रखना है कि हमारा जो दो जो एनरिचमेंट प्लांट है हमारा Iran के अंदर, वो उनका नाम क्या है, फोर्डो, और दूसरा है नटैंग्स। ये दोनों जो इंपॉर्टेंट है काफी एग्जाम के लिए। ये हमारा दो ही एनरिचमेंट प्लांट है Iran में, जो आपको बिल्कुल दिमाग में रखना है। आगे बढ़ते हैं। Next question is Gibraltar is located at the southern tip of which of the following peninsula? Iberian Peninsula, Scandinavian Peninsula, Balkan Peninsula, none of the above. तो सही आंसर है इसका हमारा ये आइबेरियन पेनिनसुला के ऊपर लोकेटेड है। जहां तक की बात आइबेरियन पेनिनसुला की, पेनिनसुला की, आप यहां पे देख सकते हैं, यहां पे हमारा लोकेटेड है गिब्राल्टर। ये हमारा जो है ग्रेट ब्रिटेन जो है उसकी ओवरसीज टेरिटरी है, ब्रिटेन की ये हमारी ओवरसीज टेरिटरी है। ये अभी हाल ही में ब्रिटेन और साथ में स्पेन का जो एक एग्रीमेंट हुआ है उसके तहत जो है अगर ब्रेग्जिट के बाद भी हमारा ये नॉर्मल, ये जो इसमें नॉर्मल मूवमेंट ऑफ पीपल होगा और अक्रॉस the Europe, तो ये हमारा जो सेंजेंग जोन के अंदर आएगा, ना कि ब्रेग्जिट के अंदर आएगा। मतलब जैसे ब्रेग्जिट होने के बाद अलग से रूल इसमें जो इंप्लीमेंट होंगे वो नहीं होंगे, नॉर्मल जो सेंगेन रूल थे, यूरोपियन यूनियन के रूल्स थे, वो यहाँ पे चलते रहेंगे। तो इसलिए बिल्कुल आपको दिमाग में रखना है इस बात का। और जहां तक रही बात, यहाँ पे एक स्ट्रेट गुजरता है, इसी नाम से काफी फेमस है, जिसका नाम है Strait of Gibraltar. ये हमारा कनेक्ट करता है मेडिटेरेनियन सी और अटलांटिक सी को। और एक फेमस क्वेश्चन है जो काफी पूछा जाता है ssc और IBPS में कि कौन सी अफ्रीकन कंट्री है जो Strait of Gibraltar से होते हुए हमारा मेडिटेरेनियन सी और साथ में अटलांटिक को जो टच, टच करती है, तो उसका नाम है, कंट्री का नाम है मोरक्को। ये काफी फेमस क्वेश्चन है, ये काफी पूछा जाता है एग्जाम में, तो इस बात को भी आप बिल्कुल दिमाग में रखिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Strait of Hormuz connect which of the following water bodies. Hormuz की जलधारा निम्नलिखित में से किस जल निकाय को जोड़ती है? Red Sea and Persian Gulf, Persian Gulf and Gulf of Oman, Red Sea and Gulf of Aden, Persian Gulf and Gulf of Aden. तो सही आंसर है इसका बी। ये हमारा पर्शियन गल्फ और गल्फ ऑफ ओमान को कनेक्ट करती है। अभी हाल ही में हुआ क्या है कि Iran ने जो साउथ कोरिया की एक जो शिप्स को उसने कैप्चर कर लिया था, इसी को लेकर के साउथ कोरिया डिस्ट्रॉयर वहां पे पेट्रोल कर रही है Strait of Hormuz पे। और जहां तक रही बात Strait of Hormuz की, तो ये काफी इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, क्योंकि इससे हमेशा क्वेश्चन फ्रेम होते रहते हैं upsc साथ में स्टेट पीसीएस और अदर एग्जाम्स में। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा लोकेटेड है Strait of Hormuz, ये हमारा कनेक्ट करता है पर्शियन गल्फ साथ में गल्फ ऑफ ओमान को। ये काफी स्ट्रेटेजिकली काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफी छोटा एरिया है जिसपे Iran हमेशा धमकी देता रहता है कि इसको वो ब्लॉक कर देगा अगर उसकी इकोनॉमिक सैंक्शन को नहीं हटाई जाए तो। तो इसलिए ये न्यूज में बना रहता है हमेशा। ये जहां तक कि क्योंकि इसकी साइज काफी छोटी है, मात्र 21 माइल्स है, इसलिए काफी आसान रहेगा Iran के लिए इसको चोक करना, तो इसलिए हमेशा ये न्यूज में बना रहता है। तो जहां तक रही बात पर्शियन गल्फ की, ये जो पर्शियन गल्फ कंट्री जैसे हमारा कतर हो गया, ओमान हो गया, साथ में यूएई हो गया। यहाँ पे ये कंट्रीज हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो किसी भी एग्जाम में हो। तो इनके कैपिटल और साथ में इनका जो आप ओरिएंटेशन है east to west, north to south, वो भी बिल्कुल आप दिमाग में रखिएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which state government is considering renaming the city known as Aurangabad? किस राज्य की सरकार Aurangabad के नाम से जाने वाले शहर का नाम बदलने का पर विचार कर रही है? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर आंध्र प्रदेश? सही आंसर है इसका, ये हमारा जो विचार किया जा रहा है मध्य प्रदेश सरकार, मध्य प्रदेश सरकार भी नहीं कर रही है, आंध्र प्रदेश सरकार भी नहीं कर रही है, उत्तर प्रदेश सरकार भी नहीं कर रही है, ये हमारा किया जा रहा है महाराष्ट्र की सरकार के द्वारा, क्योंकि हमारे ये मौजूद है महाराष्ट्र के अंदर। जहां तक बात इसकी लोकेशन की, तो ये आप देख सकते हैं लोकेशन हमारा महाराष्ट्र में यहाँ पे लोकेटेड है। ये फेमस क्यों है? क्योंकि हमारे औरंगजेब के नाम पे ये सिटी का नाम रखा गया था और यहीं पे जो है उसने काफी टॉर्चर किया था हमारे संभाजी को। तो संभाजी हमारे मराठा वॉरियर, काफी बड़े फेमस मराठा वॉरियर थे, उनको टॉर्चर किया था। इसका नाम बदल करके संभाजी नगर करने की बात चल रही है। जहां तक रही बात Aurangabad की, यहाँ पे हमारे यूनेस्को जो हेरिटेज साइट्स काफी सारे मौजूद हैं, जैसे हमारा अजंता केव्स हो गया, Aurangabad केव्स हो गया, इलोरा केव्स हो गया। तो ये जो क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट है, किसी भी एग्जाम में पूछा जा सकता, जा सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has become the first ever female match official in a men's test match? तो सही आंसर है इसका क्लायर पोलोसक। ये अभी हाल ही में जो अभी हमारा मैच चल रहा है इंडिया का ऑस्ट्रेलिया के साथ सिडनी में, उसी में इनको जो है फोर्थ अंपायर बनाया गया है, तो इसलिए ये न्यूज में है। ये रही इनकी फोटो, ये एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये अभी हाल ही में हुआ है और ये अभी जो टेस्ट मैच जो हमारा चल रहा है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, keep sharp build a better brain at any age, ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? चेतन भगत, संजय गुप्ता, अल्फ्रेडो, शशि थरूर। तो सही आंसर है ये हमारा लिखा गया संजय गुप्ता के द्वारा। ये रही संजय गुप्ता ये की फोटो। ये हमारे जो है ये एमडी हैं और साथ में हमारे सीएनएन के जो चीफ मेडिकल कॉरेस्पॉन्डेंट है डॉक्टर संजय गुप्ता। ये काफी इंपॉर्टेंट है ये बुक भी जो एग्जाम के लिए, इसलिए आप बिल्कुल इसको दिमाग में रखिएगा। तो दोस्तों इसी के साथ आज क्वेश्चन आंसर का सेशन आज समाप्त होता है। आशा करते हैं आपको वीडियो बिल्कुल पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो बिल्कुल आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, और कोई भी अगर आपका सजेशन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बता सकते हैं। तो चलिए फिर कल मिलते हैं डेली एमसीक्यू के साथ। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।